शेकित तर्फिक्षामंत्री विश्वास सारंग ने मध्यप्रदेश की बढ़ती सक्रिता पर कहा किसी भी देश द्रोही को बक्षा नहीं जाएगा विश्वास सारंग ने कहा दिग्विजज सिंग तुष्टी करन की राजनीती को बढ़ावा देते हैं वाइरल फीवर पर कमलनाथ की टूइट को लेकर सारंग ने हमला बोला कहा कमलनाथ बिना जानकारी की टूइट कर रहे हैं साथ ही नावालिक से दुष्ट कर्म के मामले को लेकर कॉंग्रस पर निशाना साथा देखें मध्य पर देश में किसी भी देश द्रोही को बक्षा नहीं जाएगा ये सुनिशित कर ले देश को तोड़ने वाला देश की आवववा को बिगारने वाला और देश की एक ताखंड़ता पर कुठारा घात करने वाला व्यक्ति कोई भी होगा वो बक्षा नहीं जाएगा कि मध्य पिदेश में कोई भी देश द्रोही समाज में रहने लायक नहीं रहेगा वो जहां भी होगा उसको पकड़ कर जो भी करना होगा वैसा किया जाएगा इस बयान के पीछे क्या मंतव्य है ये हिंदू समाज जानता है और मैं फिर कहूंगा कि दिगविय सिंग जी केवल तुस्टी करन की राजनीती ही नहीं करते बल्कि वो बहु संख्यक समाज को हर समय नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं और जैसा मैं पहले कहते आया हो कि वो पाकिस्तान परस्ती की राजनीती करते हैं उनका एजिंडा केवल और केवल इस देश के मान और सम्मान को अंतरास्ती इस तरपर नीचे दिखाना है हिंदुों को अपमानित करना है और अपने तुस्टिकरंड की राजनीती के माध्यम से केवल वोट बैंक की राजनीती करना है मद्धे प्रदेश में हर इस्तिती में दावे के साथ कह रहा हूँ चाहे करोना का मामला हो या सीजनल बीमारी का मामला हो हम हर इलाज को करने में सक्षम है मैं स्वयम अस्पताल का दोरा करके आया और डॉक्टर से बात किये पूरे प्रदेश में, चाहे वो वाइरल हो, चाहे वो डेंगु हो या करोना हो, हम हर तरह की बीमारी के इलाज के लिए सक्षम हैं, और केवल इसी में नहीं, हमारा डेंगु को लेकर जो लारवा ना बने, लारवा एकट्टा ना हो, उसके लिए हमारे दूसरे विभाग, चाहे वो नगरी प्रशाशन विभाग हो या हमारा ग्रामीन विखास विभाग हो, वो भी काम कर रहा है, हम कटी बगते हैं मध्यपरदेश में लोगों की स्वास्त की चिंता करने के लिए, बिना तथे के आरो इसलिए है कि वो उनका डेटी ट्रिक्स डेपार्टमेंट है, उन्हें तो केवल और केवल पी सी सी में बैठ कर और समाज में बेवननस से सहलाना है, पर मैं ये काऊंगा कि कोई भी व्यक्ति ने यदि कुछ गलत काम नहीं